हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gurumantra institute में। आज हम बात करेंगे बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए भौतिक विज्ञान का जो Model Paper हमने तैयार किया, अपने हाथों से जो तैयार किया है आपका सैंपल पेपर। ये सैंपल पेपर ऐसा है कि जो बोर्ड परीक्षा में हूबहू इसी तरीके का पेपर आएगा। और आपका हमने एक रसायन विज्ञान का Model Paper जारी किया था, उस पर आपका प्यार, बहुत ज़्यादा सपोर्ट देखा और बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि हम भौतिक विज्ञान का पेपर दें, लेकिन हमने बताया था कि उस वाले पर 2500 लाइक्स आ जाएंगे तब हम उसका सॉल्यूशन देंगे और भौतिक विज्ञान का पेपर भी तभी देंगे। लेकिन आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड है, इसलिए ये पेपर हम आपको दे रहे हैं, राइट। तो मैं एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूँ, इस भौतिक विज्ञान के पेपर, यानी कि ये भौतिक विज्ञान का Model Paper है, यानी कि हमारे द्वारा दिया गया सैंपल पेपर, इसमें पूरी किताब से एनालाइज करके और 2021 का जो पूरा सिलेबस यूपी बोर्ड की वेबसाइट पर दिया है कि किस तरीके से पेपर आएगा, उसको ध्यान में रखते हुए ये पेपर बनाया है। ऐसा समझ लीजिए बोर्ड में बिल्कुल ऐसा ही पेपर आएगा, सेम टू सेम, ठीक है। इसमें से, इस पेपर में से लगभग आपको 50 नंबर का बोर्ड में मिल सकता है, राइट। चलिएगा एक एक करके हम सभी क्वेश्चनों को जानते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन हैं इसमें। देखिएगा, सबसे पहला, सबसे जो पहला खंड, ये चार खंडों में डिवाइड रहेगा। पहला खंड जो है आपका बहुविकल्पीय प्रश्नों का रहेगा, इसमें छह प्रश्न आएंगे, एक एक नंबर के बहुविकल्पीय प्रश्न। और देखिएगा, मैंने जैसे कि आपका ये पहले चैप्टर से एक बहुविकल्पीय प्रश्न रखा है, ये वाला कि आठ इले-, आठ कूलाम ऋण आवेश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो ये समझ लीजिए जो पहला वाला जो बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेगा तो वो पहले चैप्टर का ही मिलेगा। हो सकता है कि ये क्वेश्चन ही मिल जाए सेम टू सेम, या संख्या बदल के कोई दूसरा क्वेश्चन आ जाए, पर पहले चैप्टर से ही आएगा। इसलिए हर चैप्टर के क्वेश्चंस को याद कर लेना, क्योंकि ये पेपर में कौन से चैप्टर से कितने नंबर का लिया जाएगा, यानी ब्लूप्रिंट जो यूपी बोर्ड की वेबसाइट पर डाला गया है कि उससे फलाने चैप्टर से इतने नंबर का आएगा, वो चीज़ दे रहा हूं मैं आपको, राइट। तो ध्यान में रख लेना हर चीज़ को, ठीक है। जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये पहला प्रश्न है आपका। दूसरा वाला देखिएगा, दूसरा जो प्रश्न है आपका, ये देखिए, दूसरा प्रश्न है विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है। ये चार ऑप्शन हैं आपके। ये विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है ये आपको बताना है, दूसरा प्रश्न। तीसरा जो प्रश्न है यानी गै जो प्रश्न है, इसमें एल बट्टे आर, एल बट्टे आर, एल क्या होता है आपका प्रेरकत्व होता है, आर क्या होता है आपका प्रतिरोध होता है। प्रेरकत्व बट्टे प्रतिरोध की विमा क्या होती है, तो प्रतिरोध की, प्रेरकत्व की विमा लिख लेना। नीचे आपका क्या लिख लोगे आप, प्रतिरोध की विमा लिख लोगे। फिर दोनों को सॉल्व करोगे तो ये बताना है कि इसकी विमा क्या रहेगी, राइट। तो ये आपको कर देना है। चलिए आगे देखिए, आगे ये दो प्रश्न हैं, ये है आपका घ, यानी माइनस पाँच डायोप्टर प्लस तीन डायोप्टर क्षमता वाले दो लेंसों को परस्पर सही यानी कि सटा कर रखा हुआ है, यानी संपर्क में रखा हुआ है। तो संयुक्त लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी ये बताना। ये तो हमने प्रश्न करा रहे हैं अभी भी, और ये कई प्रश्न करा दिए हैं हमने सेम टू सेम, तो ये प्रश्न ये समझ लीजिए आएगा तो आएगा बोर्ड में। और जो आपका ये प्रश्न है डे, यह अर्धचालकों में वैद्युत चालन होता है किसके द्वारा होता है? कोटरों के द्वारा होता है, इलेक्ट्रॉनों के द्वारा होता है, कोटरों व इलेक्ट्रॉनों के द्वारा होता है, या आपका ना कोटरों से ना इलेक्ट्रॉनों से होता है, बताना है आपको, ठीक है। अगला देखिएगा, ये है आपका चय प्रश्न। चय है निम्न कण एक ही वेग से गतिमान है तो अधिकतम डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य वाला कण होगा, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन, अल्फा कण, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये चारों के चारों कण एक ही वेग से चल रहे हैं, तो इनमें सबसे ज़्यादा तरंगदैर्ध्य कौन से कण की होगी वो आपको बताना है, राइट। तो इस तरीके का, तो ये चीज़ें तुम्हें पता रहनी चाहिए। चलिएगा अब आते हैं अगले प्रश्न पर, देखिएगा ध्यान से समझेंगे। खंड बा आ गया, इसमें एक एक नंबर के छह प्रश्न दिए जाएंगे, छोटे छोटे प्रश्न, बहुत ही प्यारे प्यारे से। और देखिएगा मैंने बहुत हैवी हैवी प्रश्न रख दिए हैं, लेकिन बहुत सिंपल से प्रश्न आएंगे, लेकिन आप इसको कर लोगे तो इससे हार्ड नहीं बनेगा पेपर, इससे ईजी ही बनेगा और इसी तरीके का आएगा। धारामापी को वोल्टमी पर वोल्ट मीटर में बदलने के लिए क्या परिवर्तन किया जाता है, पहला प्रश्न। दूसरा है आपका नति कोण क्या है, चुंबकीय ध्रुवों पर इसका मान कितना होता है, यानी चुंबकीय ध्रुव का मतलब क्या है समझी रहेंगे, उत्तरी ध्रुव पर कितना होगा और दक्षिणी ध्रुव पर कितना होगा, ये आपको मान बताना है कि भैया नति कोण का जो मान होता है उत्तरी ध्रुव पर कितना होता है और दक्षिणी ध्रुव पर कितना होता है, राइट। चलिएगा ये देखिएगा, ये दो प्रश्न एक साथ दे दिए हैं। किरचॉफ का धारा और वोल्टेज नियम लिखिए। वैसे ये एक नंबर में नहीं आना चाहिए था, तो इसलिए ये हमको लॉन्ग प्रश्न में डालना चाहिए था, लेकिन फिर भी आपको याद कर लेना है। कभी-कभी वो केवल एक नियम पूछता है, किरचॉफ का धारा नियम लिखिए, या एक नंबर में पूछ लेगा किरचॉफ का वोल्टेज नियम लिखिए, या लेंज का नियम लिखिए, तो आपको ये पूछ लेगा। या किरचॉफ का नियम किस राशि पर सं-, किस राशि के संरक्षण को व्यक्त करता है, किरचॉफ का वोल्टता नियम किस राशि के संरक्षण को व्यक्त करता है। तो ओवरऑल बात यह, किरचॉफ के नियम को घोर के पी जाना, उसमें से एक चीज बोर्ड में मिलेगी तो मिलेगी। प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन में देहली आवृत्ति और कार्यफलन से क्या तात्पर्य है, यानी कि एक परिभाषा आएगी तो मैंने दोनों लिख दी हैं, दोनों की दोनों याद कर लेनी है। एक देहली आवृत्ति के साथ साथ एक देहली तरंग दैर्ध्य और याद कर लेना, देहली तरंग दैर्ध्य जो होती है वो, ठीक है, तरंग दैर्ध्य। ओके, दिल्ली तरंग दैर्ध्य भी याद कर लेनी है। चलिएगा अगले प्रश्न पर चलते हैं। देखिएगा ये है आपका अल्फा कण विकिरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या संक्षिप्त विवरण दीजिए और समस्थानिक समभारिक को उदाहरण सहित परिभाषित कीजिए, यानी एक एक दो दो उदाहरण दे देना, समस्थानिक और समभारिक क्या होते हैं उनकी परिभाषा लिख देना। ओके, चलिएगा अगला, अब तीसरे प्रश्न पर आ जाते हैं। तीसरा जो प्रश्न है आपका, ये दो दो नंबर के प्रश्न आएंगे, इसमें चार, ठीक है, ये सह खंड आ जाता है। तो इसमें है वैद्युत क्षेत्र ई वेक्टर बराबर इतना है और एस वेक्टर बराबर इतना है, तो इतने से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स कितना होगा, ये न्यूमेरिकल है, राइट। तो आपको एक न्यूमेरिकल आएगा, इसी चैप्टर से आएगा, राइट। चलिएगा आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला है अन्योन्य प्रेरण क्या है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा, सूत्र और मात्रक लिखिए। तो ये तो मैंने दो प्रश्न जोड़ दिए हैं, लेकिन एक प्रश्न आता है आपका अन्योन्य के साथ साथ आप स्वयं प्रेरण भी याद कर लेना और स्वयं प्रेरण गुणांक भी याद कर लेना, स्वयं प्रेरण भी याद कर लेना और स्वयं प्रेरण गुणांक भी याद कर लेना। स्मार्ट वर्क करो, जैसे कि मैंने एक प्रश्न दे दिया तो इससे मिलता जुलता और भी प्रश्नों को याद कर लेना है आपको, राइट। चलिएगा अगला जो प्रश्न है आपका, अगला है युग्म उत्पादन तथा युग्म विनाश की परिभाषा लिखिए। तो ये तो केवल इतना आएगा, युग्म उत्पादन युग्म विनाश की परिभाषा। तो इसके साथ साथ आपका मैंने एक और प्रश्न डाल दिया इसमें, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में अंतर लिखिए, और साथ में इसके साथ में यहीं पर आप द्रव्यमान क्षति भी याद कर लेना, द्रव्यमान क्षति क्या होती है वो और याद कर लेना। तो ये आपका यहाँ से एक प्रश्न फंसेगा तो फंसेगा आपका, ठीक है। अब देखिएगा ये इसमें केवल इतना आता है प्रश्न के और गेट का बूलियन व्यंजक लिखिए या और गेट का प्रतीक लिखिए या और गेट की सत्यता सारणी लिखिए। और ये तीन गेट होते हैं तो मैं तीनों के नाम लिख दिए, और या एंड या not, gate का बूलियन व्यंजक, प्रतीक और सत्यता सारणी। तो ये समझ लीजिए ये तो एक हज़ार एक मैं सौ परसेंट नहीं एक हज़ार परसेंट कह रहा हूँ, यहाँ से तो एक प्रश्न बनना ही बनना, या तो और गेट, एंड गेट और not gate याद कर लेना, और यदि और ज़्यादा हार्ड बनाने की कोशिश होगी तो नैंड गेट दे देगा, ठीक है। तो बस, और कभी-कभी नैंड के साथ में नॉर और दे देता है, ठीक है। ये तो वेरी वेरी हार्ड बनाएगा तब की बात है, वरना इन दोनों को कर लेना वैसे, लेकिन ये तीन कर लोगे आप उससे ही आपका पूरा आ जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें कर लेना। अब देखिएगा थोड़ा सा मैं आपको फिजूल का ज्ञान दे दूं कि बेटा जिन बच्चों ने अभी तक हमारा Second Channel Subscribe नहीं किया है Manoj Sir, वो कर लेना, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी होगी। तो हमारा जो मैथ का कोर्स इसी पर चल रहा है और जो मैथ का हम Model Paper लेकर आएंगे तो इसी चैनल पर देंगे हम, और मैथ का सैंपल पेपर देंगे वो इसी पर देंगे। और मैथ की स्ट्रेटजी का जो हमने बताई थी कि मैथ का तीस दिन की स्ट्रेटजी, तो यदि आपका अच्छा रेस्पॉन्स मिला तो इसी चैनल पर हम उसका तीस दिन में ख़त्म कराएंगे आपके मैथ को, यदि आपका अच्छा रेस्पॉन्स हुआ तो। तो ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी Subscribe कराओ, इस पर भी पचास हज़ार भी सब्सक्राइबर्स नहीं है तो पचास हज़ार तो कम से कम एटलीस्ट करवा दो जल्दी से जल्दी, राइट। चलिएगा अगले प्रश्नों पर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है इस पर आ जाते हैं, चलिएगा। ये the the आ जाता है, ये तीन तीन नंबर का आएगा, पांच प्रश्न दिए होंगे। तो पहला इसमें दे रखा अनुगमन वेग क्या है, अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए। यह है अनुगमन वेग क्या है, अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम का सत्यापन कीजिए। इस तरीके से प्रश्न आएगा, राइट। अब तीसरे का ख में दे रखा है एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए, इसकी सहायता से धारावाही परिनालिका के अंदर उसकी अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र स्थापित कीजिए। यानी चुंबकीय क्षेत्र निकालना है धारावाही परिनालिका पर, ठीक है। तो कभी-कभी धारा परिनालिका आ जाती है तो धारावाही कुंडली भी दे देता है वो, तो धारावाही परिनालिका का कर लेना, राइट। चलिएगा दे देखिएगा, गे में एक न्यूमेरिकल दे रखा है कि दस की पावर माइनस पाँच टेस्ला के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का एक इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार मार्ग पर गति कर रहा है, तो वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या बतानी है आर, ठीक है। तो बहुत ही प्यारा वो है, साइक्लो इलेक्ट्रॉन की जो क्रियाविधि थी उसमें ये डेरिवेशन है, तो वहाँ से लिया गया है, राइट। चलिएगा अगला प्रश्न, वैद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती हैं, इनके प्रमुख गुणों को लिखिए, ठीक है। और वैद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत भी लिख लेना, याद कर लेना, ओके। चलिएगा आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। यह है आपका विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती हैं, इनके गुण लिखिए। और ये तो अभी प्रश्न ऊपर ही चला गया। गॉस की प्रमेय लिखिए तथा इसको सिद्ध कीजिए, ये वाला नंबर तीन नंबर का प्रश्न है ये। और ये देखिएगा अब जो आपका आगे की हम बात करते हैं, ये वाले भी तीन तीन नंबर के ही प्रश्न हैं। क्या है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित कीजिए। एक सीधे तार का रेखीय रेखिक आवेश घनत्व तो इतना है दस गुणा दस की पावर माइनस तीन माइनस आठ कूलाम प्रति मीटर। तार से दो सेंटीमीटर दूर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, राइट। तो ये आपका रेखीय आवेश घनत्व दे रखा है और दो सेंटीमीटर दूर आपको क्या निकालनी है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, ओके। चलिए बहुत ही प्यारा सा है ये, कर लोगे आप इसको। चलिएगा, पानी तथा कांच के अपवर्तनांक इतने हैं और कांच से पानी पर आपतित प्रकाश किरण के लिए क्रांतिक कोण का मान ज्ञात करना है। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, तीन नंबर का प्रश्न है, थोड़ा सा ध्यान से करना सॉल्व। और इसका सॉल्यूशन चाहते हो तो मैं फिर आपसे कहता हूं, इस पर आपका 2500 लाइक्स आ जाएंगे तो इसका मैं सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ओके। चलिएगा आगे बढ़ते हैं। यंग के द्विक रेखा छिद्र प्रयोग की सहायता से फ्रिंज की चौड़ाई के लिए सूत्र की प्राप्ति कीजिए, यानी कि व्यंजक है यंग के प्रयोग वाला। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखिएगा अगला घ प्रश्न है आपका, व्हीटस्टोन सेतु का सचित्र वर्णन करना है और P upon Q बराबर R upon S इस सूत्र की भी इसमें स्थापना करनी है, ठीक है। तो वो जो व्हीटस्टोन सेतु का जो संबंध रहता है वो पूरा करना है व्हीटस्टोन सेतु।
एक बार मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ, जिन बच्चों ने अभी तक हमारा Second Channel Subscribe नहीं किया है तो वो कर लें। आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी our Second Channel करके, और लिंक ना मिले तो अभी आप यूट्यूब पर सर्च मार लेना Manoj Sir. तो इस चैनल पर अभी पैंतीस छत्तीस हज़ार ही सब्सक्राइबर्स हैं, तो इसको आप पचास के करवाओ जल्दी से जल्दी। और मैथ का कोर्स इसी पर कंप्लीट कराया जाएगा, और मैथ का सैंपल पेपर सॉल्यूशन वगैरह वगैरह, और हिंदी की क्लासेस भी मैं इसी चैनल पर चलाऊंगा, राइट। तो आप लोग ट्वेल्थ के हैं तो Subscribe जरूर कर लें। चलिएगा एक बार आगे बढ़ते हैं। और डे प्रश्न है, समांतर प्लेट संधारित्र क्या है, इसकी धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए फिर साथ में एक अथवा करके दे दिया, इसमें अथवा मिलेगा आपको। निलंबित कुंडली धारा मापी का सचित्र वर्णन कीजिए। निलंबित कुंडली धारा मापी या चल कुंडली धारा मापी, ठीक है। यहाँ पर आप इसके साथ में क्या कर दोगे, चल कुंडली धारा मापी भी याद कर लेना, बात एक ही है, कोई दिक्कत नहीं। एक प्रश्न कोई भी याद कर लीजिए, चल कुंडली धारा मापी भी कर लेना, राइट। चलिएगा आगे बढ़ते हैं। ये, ये आपका कितना पाँच पाँच नंबर के प्रश्न मिलेंगे, चार, ओके। तो देखिएगा इसमें हर में पाँच पाँच नंबर वाले जो सवाल होते हैं उसमें चॉइस मिलती है। जैसे इसमें मिलेगी चॉइस आपको कि वैद्युत द्विध्रुव क्या है, एक समान वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य का व्यंजक प्राप्त कीजिए। और साथ में इसमें एक न्यूमेरिकल और दे रखा है, दस की पावर पाँच न्यूटन प्रति कूलाम के क्षेत्र में, यानी कि वैद्युत क्षेत्र में तीस अंश के कोण पर छह गुणा दस की पावर माइनस चौबीस न्यूटन मीटर का बल आघूर्ण लग रहा है, तो वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण, वो फॉर्मूला लगेगा, यानी कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, टॉ बराबर P E sine theta, P E sine theta, ये वाला फॉर्मूला लगेगा, आप इसको कर लेना। चलिएगा अब आ जाते हैं, परस्पर संपर्क में रखे दो पतले लेंसों की संयुक्त फोकस दूरी के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। बीस सेंटीमीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस दस सेंटीमीटर फोकस दूरी के उत्तल लेंस के संपर्क में रखा है, तो इसकी संयुक्त फोकस दूरी निकालनी है आपको। तो वही है फॉर्मूला, वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two, ये वाला फॉर्मूला लगेगा, ओके। चलिएगा अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला है आपका प्रिज्म के अपवर्तनांक के लिए अल्पतम विचलन कोण एवं प्रिज्म के पदों में लिखना है। कुल मिला के बात यह है आपको डेल्टा एम बराबर एन माइनस वन और ए, ये वाला सूत्र स्थापित करना है, ओके। तो ये आपको प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक के लिए सूत्र स्थापित कीजिए, सिंपल सी बात है। चलिए अगला जल्दी जल्दी करते हैं। सातवां, इसमें भी चॉइस मिलेगी। देखो सातवां प्रश्न है, वैद्युत प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन क्या है, इसके नियमों का उल्लेख कीजिए। डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। तो अब इसमें साथ में आइंस्टीन की प्रकाश वैद्युत समीकरण और कर लेना इसी सवाल में, आइंस्टीन की कौन सी प्रकाश वैद्युत समीकरण और करनी है आपको, राइट। तो आपका फिर नंबर कटने के चांसेस ही नहीं रह जाएंगे, ठीक है। अब आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण और इसी में कर लेना था, यानी तीन डेरिवेशन हो गए, एक दो डेरिवेशन और एक थ्योरी, यानी प्रकाश के वैद्युत समीकरण। वैसे तो मैं चाहता तो इसको ऐसे भी लिख सकता था, आइंस्टीन के प्रकाश वैद्युत समीकरण क्या है उसको स्थापित कीजिए और उसके आधार पर प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन की व्याख्या कीजिए, ये इस तरीके से आ जाता। तो ये दो प्रश्न आ जाते हैं, यानी तो ओवरऑल आपको डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य क्या होती है, इसके लिए सूत्र स्थापित कीजिए, प्रकाश का वैद्युत समीकरण, प्रकाश का यानी कि आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण और प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन के नियम, ये तीन क्वेश्चन एक ही में बना के याद कर लेना। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसमें अथवा मिलेगा आपको कि ट्रांसफार्मर का सचित्र वर्णन कीजिए, यानी पूरी क्रियाविधि लिखनी है चित्र के साथ। ट्रांसफार्मर की प्राथमिक और द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या 1100 व 110 है, सप्लाई वोल्टेज 220 वोल्टेज है। यदि द्वितीय कुंडली की प्रतिबाधा 220 ओम है तो प्राथमिक कुंडली से ली गई धारा का मान ज्ञात करना है। बहुत ही प्यारा प्रश्न है आपका, कर लेना इसको, राइट। चलिएगा आठवां प्रश्न देखिए, अपवाह वेग तथा धारा घनत्व में संबंध स्थापित कीजिए। एक तार में मुक्त इलेक्ट्रॉन दो गुणा दस की पावर आठ प्रति मीटर क्यूब हैं, अपवाह वेग एक सेंटीमीटर प्रति सेकंड है, तो तार में धारा घनत्व की गणना करनी है। और ध्यान से समझ लेना, वेग इसमें जो दे रखा है एक सेंटीमीटर प्रति सेकंड दे रखा है, इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलना है, सेंटीमीटर से कितने में बदलना है, मीटर प्रति सेकंड में। तो ये चीज़ हमेशा याद रखना, राइट। इसमें अथवा मिलेगा आपको, ये देखिएगा ये अथवा दे रखा है, एक गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र, यानी कि ये स्थापित करना है आपको। बहुत ही प्यारा सवाल है, आप कर लेना इसको, राइट। चलिएगा अब देखिएगा नौवां प्रश्न आपका आ जाता है, पीएन संधि डायोड को पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में कैसे प्रयुक्त किया जाता है, परपथ बनाकर क्रियाविधि समझाइए। ओवरऑल बात यह है, पीएन संधि डायोड का पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में कैसे प्रयोग होता है वो लिखना है। और इसके साथ में अर्ध तरंग वाला और कर लेना आप, स्मार्ट वर्क करो। जैसे कि मैंने ये प्रश्न दिया है, इसी पर आधारित एक प्रश्न आएगा तो अर्ध तरंग वाला और आपको अपने आप कर लेना है, राइट। राइट, तब जाके आपका पचास से सत्तर नंबर की इसमें क्लियर हो जाएंगे। और वैसे यदि तुमने हमारे, चलो पहले इसको कर लो, इसका दूसरा है पीएनपी ट्रांजिस्टर की क्रियाविधि कर लेनी है या एनपीएन की कर लेनी है, कोई भी एक कर लेनी है, राइट। और मैं तो ये कहूँगा दोनों के दोनों याद कर लेना। वैसे देखो मैं आपको बता दूं, यदि तुमने हमारे दिए हुए, यदि एटलीस्ट आपने तीन सेट भी कर लिए ना, तीन सैंपल पेपर कर लिए, या मैं कह रहा हूँ तीन पेपर कर लिए आपने, हमारे द्वारा दी गए तीन पेपर कर लिए, तो गारंटी से मैं कह रहा हूँ आप सत्तर में से सत्तर लेकर आओ, गारंटी की बात है। क्योंकि आपने देखा ही होगा, आप इस पेपर को आपने पूरा देख लिया, बस इतना ही है इसमें, और तो कुछ है नहीं। ये बस फिर से एक बार आ जाता है, जिन्होंने चैनल को Subscribe नहीं किया वो चैनल को Subscribe कर लेना। एक बात मैं आपको बता दूं, आपको देखिए चलो ये लास्ट हो गया, ये जो पेपर है आपका, ये पूरा का पूरा जो पेपर है आपको समझ में ही आ रहा होगा कि यदि आपने ये जो पेपर पूरा का पूरा कर लिया तो आपको देख, देखने में आ रहा होगा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है पूरी किताब के प्रश्न एक ही पेपर में आ गए। यदि ऐसे में आपको तीन सेपरेट पेपर दे दूंगा, यानी बिल्कुल तीन जिनका ये आपस में कोई संबंध ना हो, अब मैं एक पेपर ऐसा बना दूं जिसमें ये वाले प्रश्न ना आए तो मतलब पूरी किताब के से प्रश्न आ जाएंगे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि यदि आपने हमारे द्वारा दिए गए तीन पेपर भी कर लिए ना तो आपका पूरी किताब से हो जाएगी और आप सत्तर में से सत्तर नंबर लेकर आओ, आ सकते हो, यदि तीन के तीन तुमने अपनी मेहनत के साथ कर लिए तो। ओके, चलिए आप बाकी आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही करते हैं। वीडियो पर लाइक एम आपको पता ही है दो हज़ार पाँच सौ लाइक्स करने हैं और साथ में हमारे जो चैनल है Second Channel Manoj Sir, उसको ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है, शेयर करना है और Subscribe करो, वीडियो को लाइक करो। और बाकी मिलते हैं खूबसूरत वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।